तो कच्छा ग्यार्मी, इतिहास, यायावार समराज और जो मगोल समराज है, उसके बारे में आपको पढ़ाया हूँ और समराज क्या होता है, मगोल कौन थे, इसके बारे में आपको बता रहा हूँ आज में आपको जो इस पार्ट के प्रस उत्तर है, उनके बारे में आपको बता रहा हूँ पहला जो प्रस नहीं, मगोल कौन थे, जो इसका उत्तर है, मगोल विभिद जन्स हमुदाय का एक निकाय था ये लोग पूर में लातार, खितान तथा मन्चू लोगों से और पच्छि में तुर्की कबीलों से भासागत समानता होने के कारण परस पर संबंद थे, कुछ मंगोल पशू पालक थे, और कुछ सिकारी संग्रहक थे, ये प्रान घुमककण लोग थे, ये लोग इस्टेपी प्रदेश में रहते थे, तेर्मी तथा चोर्मी सताबदी में तंगेज ठान के नेतर्थ में मंगोलों ने एक विशाल समराज की इस्थाबना की थी दूसरा जो प्रस्ण है, यायावार समराज से आपका क्या तात्पर है? इसका जो उत्तर है, वह इस्थकार है, मुलू रूप से घुमककर लोगों को यायावार कहा गया। इस्टेपी शेट में रहने वाले लोग जो घुमककर थे, उनको यायावार कहा गया। यही लोग मंगोल थे, 13 मी, 14 मी, सताबदी में चंगेज खान ने मंगोलों को संकुटरिस करके एक अनुसासित सेन सक्ती फड़ी की और उससे एक विशाल समराज की इस्थाबना थी। उसी की यायावार समराज कहा गया है। उसका प्रारंबिक नाम तेमू जिन था। उसके पिता का नाम एशु, जेई और माता का नाम ओल्विन एक था। उसका विवा वोरेट नामा कन्या से हुआ, उसकी पत्नी का आप्रहन करके गुलाम बना लिया था। जिससे शुटकारा प्रात करने के लिए उसे कथिन संगस करना पड़ा था। जो चोथा कोश्चन है, मंगोलों के काल में इस्तेपी छेद में कोई नगर क्यों नहीं इस्तापित किया जा सका। इसका जो उत्तर है, वे इस मेकार है, मंगोल घुमककर होते थे, उनका मुक्काम पशुओं को चराना तथा सिकार संग्रहन करना था, अतह वे एक इस्तान पर नहीं रहते थे। उन्होंने क्रिशी कार को भी नहीं अपनाया, इसलिए वे शिकार, संग्रहन तथा चारे की तलास में भूमा करते थे। अतह एक इस्तान पर रहना संभव नहीं था, इसी कारण इस्तेपी छेद में कोई नगर इस्तापित नहीं हो चका। पास्मा जो कुष्चन है, वे इस्तापार है, चीन की महान दिवार का निर्मान क्यों किया गया? इसका उत्तर है, महान दिवार का निर्मान क्यों किया गया? शात्मा जो प्रस्ण है, वे इस्तापार है, चंगेज ठान कौन था? उसने मंगोलों का संभटन क्यों किया? इसका जो उत्तर है वे इस प्रकार है संगेज ठान यायावार समराज का संतापत था उसने मंगोलों का विशाल समराज की इस्टावना करने के उद्देश से मंगोलों का संगतन किया उसने 1206 इसवी में मंगोल लोगों को एक सशस अनुशासित चैन सक्ती के रूम में पुन गठिट किया सार्मा जो प्रस्ण है मंगोल अपने स्टैपी परंप्राओं के अधार पर हाली में विजित छेत्रों का सासन नहीं चला सकते थे इसका क्या कारण था इसके प्रमुग कारण था इस्टैपी छेत्र में उस समय धर्म परंप्राओं की भिर्णता थी तथा तरह तरह की अर्ध वेवस्ता थी अचाए इस्टैपी परंप्राओं के अधार पर सासन चलाना संभव नहीं था अता है इस छेत्र में मंगोलों को नए समझोते करने पड़े और नए कारण परंप्राणी लागू करनी पड़े आठमा जो कुष्चन है जो प्रस्टन है वे इस पकार है तेमू जिन कौन था सत्रों को पराश करने के बाद उसने सत्रों के साथ कैसा बेवार किया इसका जो प्तर है तेमू जिन संगेज थन के बच्पन का नाम था वे सहासी था तथा कुषल सैनिक था उसने अपने सत्रों को कुई रूप से पराजित किया और उनको इस लायक नहीं छोड़ा कि वे भविष में सर उठा सके उसे कुचल दिया गया या मार दिया गया अपने पराकरम से वे सबसे प्रभाव साली वेक्टित के रूप में उहरा नौमा जो प्रस्ण है तेमू जिन को संगेज खान या सरभोक सासक की उपादी कब और क्यों दी गई इसका उत्तर है तेमू जिन की विजय तथा पराकरम से प्रभावित होकर बारस उच्छे इजवी में मंगोर सासक के सदारों की सबा कुरिल ताई ने उसे चंगेज खान समुर्दी खान या सरभोक सासक की उपादी के साथ महानाया गोसित किया गया अच्छो आपके सामने जो प्रस्न है उसके उत्तर भी है इसको आप लोग बहुत अच्छे से पढ़िये और इसका अभ्यास करिये इसको समझिये आप लोग और आपको कोई दिक्कत हो कोई तौलम हो तो आप लोग मेरे से संपर करें और जो इसका दस्मा जो कुश्चन है संगेज खान की सैने एक सेफलटा के क्या कारण थे तो इसका जो उस्तर है वै इस प्रकार है वै एक महान योद्धा सहासी तथा कुशल रर नितिकार था दूसरा है घोर सवार सेना की कुशलता तीसरा है चंगेज खान एक अच्छा तीरंजा था चोथा है चंगेज खान के पास मंगोलों की कुशल अनुसासित देना थी बच्चो यह जो कुशल अंसर है इनका जो पीडिएफ है आप सब को इसका सेंड कर दिये जाएगा और आप लोग इसको बहुत अच्छे से देखें और इसका अभ्यास करें और आप लोग ठोड़ी मेहनत करें और